Hello दोस्तों, कूड़कला में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे नंद जी की गौशाला। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है ये खाली डब्बे, एक शर्ट का डिब्बा है, कुछ पेस्ट के हैं, कुछ साबुन के हैं। तो सबसे पहले हम शर्ट के डब्बे का जो एक पीस होता है उसको इस तरीके से दो साइड में कट करके इस तरीके से उसका फ्लैप ओपन कर लेंगे और ऐसे ही दूसरे डब्बे का करके इन दोनों को आपस में टेप की हेल्प से चिपका दूंगी मैं। क्योंकि मैं इतना बड़ा बना रही हूँ तो इसलिए मैं इनको आपस में चिपका रही हूँ। आप अगर छोटा बनाना चाहें तो एक सिंगल बॉक्स का भी आपके लिए बहुत रहेगा। ये अच्छे से हमने टेप से चिपका लिया। अब हमें फ्रंट से एक ओपनिंग करनी है जहाँ से एंटर करेंगे गौशाला में। तो फ्रंट से हम जो है एक ओपनिंग बना देंगे। इसको फ्लैप को आप यहाँ पर पूरा मत कट करिएगा, मैंने कट कर दिया था लेकिन बाद में फिर मैंने इसको यहाँ पर जोड़ा, आपको पता चल जाएगा किस लिए। और इस पूरे के पूरे बॉक्स को आप एक ब्राउन पेपर से अच्छे से कवर कर दीजिए। यहाँ पर मैंने जो ये टूथपेस्ट के बॉक्सेस लिए हैं इनमें हम इस तरीके से कटिंग कर लेंगे और जो हमने अपने साबुन के बॉक्स लिए हैं उनमें भी ऐसे ही कट बना लेंगे। उसके अलावा मैंने यहाँ पर कुछ खाली बॉक्सेस की कैप ली हैं, वो अच्छी कटोरियों जैसी थी तो उनमें हम पानी रखने का काम कर सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर हल्दीराम के वेस्ट यूज़ एंड थ्रो वाले जो बॉक्सेस होते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर ये ब्राउन पेपर मैंने ले लिया है और इससे मैं अपने इस पूरे के पूरे बॉक्स को इस तरीके से कवर कर लूँगी। फ्रंट पार्ट में मैंने कवरिंग नहीं की है क्योंकि यहाँ पर मैं करने वाली हूँ ब्रिक रेड कलर। चारों तरफ बैक साइड में भले ही आप ना करें पर लेकिन तीन साइड में आप इस कलर को अच्छे से कर दीजिए। अब ऊपर छत बनाने के लिए यहाँ पर हमें स्टैंड्स चाहिए। अब ये आप स्टैंड्स किसी भी चीज़ के बना सकते हैं। मैंने तो यहाँ पर सबसे सिंपल ऑप्शन लिया है, ये पेंसिल्स आती हैं लंबी वाली बच्चों की, उनको लगा दिया है। और अब हम बनाएंगे छत। उसके लिए मैंने ये अमेज़ॉन वगैरह से जो पैकिंग के डब्बे आते हैं उनको पूरा खोल लिया और इस तरीके से टेप से उसको चिपका के एक बड़ा गत्ता बना लिया और इसको हम कवर करेंगे। आप चाहे तो ब्राउन पेपर से भी कर सकते हैं या फिर ऐसे पेपर से कवर करेंगे तो ये आपकी छत ही बन जाएगी, आपको कुछ और लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब हम अपनी पेंसिल्स को भी अपने ब्रिक रेड कलर में कलर कर लेंगे और बाहर से थोड़ा फिनिशिंग देने के लिए यहाँ पर मैं चिपका रही हूँ ये इस तरीके की लेस। ऐसा लगेगा जैसे कि वॉल की बाउंड्री है। हम अपने सारे बॉक्सेस को भी इस तरीके से लेसेस लगा के कवर कर लेंगे और सुंदर सा बना लेंगे उनको। तो इस तरीके से हमने अपने सारे बॉक्सेस तैयार कर लेने हैं। दोस्तों, आप लोग जिस तरीके से मेरे चैनल पर कमेंट कर रहे हैं और मुझे सपोर्ट कर रहे हैं उसके लिए आप सबका बहुत सारा thank you. और आज का कॉन्टेस्ट जो है व्यूअर ऑफ द वीक का, उसका रिज़ल्ट आपको आगे वीडियो में मिलेगा। अभी हम पहले ये बनाना सीख लेते हैं। तो ये मैं यहाँ पर कोई भी चीज़ ना चिपकाऊंगी नहीं क्योंकि बड़ा है तो फिर इसको उठा के रखने में दिक्कत होगी। सब चीज़ें अलग-अलग करके रखना इजी होता है। इस तरीके से ग्लूगन लगा के हम छत को भी आसानी से चिपका सकते हैं और जब मर्जी इसको हटा सकते हैं। यहाँ पर क्योंकि बहुत ज़्यादा हमने ग्लू नहीं लगाई है तो छत भी हम अलग कर सकते हैं। अब ये होती है पराली।
ये जैसे सेब वगैरह के बॉक्सेस आते हैं ना, उनके अंदर भी मिल जाती है। तो ये बिल्कुल फ्री फंड में मिल गई थी फ्रूट शॉप से। वहाँ से लाकर इसको छत पर लगाया और इसको अच्छे तरीके से सुतली वगैरह से बांध दिया। इसको अब हम बाद में लगाएंगे। उससे पहले हम बना लेते हैं एक व्हील अपने गौशाला के बाहर रखने के लिए, जैसे बैलगाड़ी का पहिया होता है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये दो सर्कल्स बना लिए हैं, बीच में एक छोटा सर्कल बना लिया है और इसको व्हील के जैसी शेप देकर इसकी कटिंग कर लेंगे पेपर कटर से। तो इस तरीके से अंदर वाले एक एक पीस को हम निकाल देंगे। उसके बाद हम इसको कलर करेंगे। मुझे कलर करना थोड़ा ज़्यादा इजी लगता है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर आप इसको पेपर से भी कवर कर सकते हैं और उसके बाद इसको चाहें अपनी मनमर्जी जैसे भी आप इसको सजा सकते हैं। सिंपल रखना चाहते हैं तो सिंपल एक कलर से कलर कर दीजिए और उसके बाद फिर उससे दूसरे कलर से, जैसे इसके ऊपर वाइट कलर बहुत अच्छा लगेगा, वाइट कलर से थोड़ा सा कोई डिज़ाइन बना दीजिए। यहाँ पर मैंने ये थ्री डी आउटलाइनर का यूज़ किया है, पर बाद में थ्री डी आउटलाइनर मुझे थोड़ा फीका फीका सा लगा तो मैंने इस पर थोड़ी सी लेसेस वगैरह का भी काम किया। यहाँ पर मैं हाफ कट मोती लगा रही हूँ इस तरीके से और जो बाहर वाली किनारा है वहाँ पर मैं बॉल चेन लगाऊंगी और बीच में ये मैंने सिल्वर कलर की लेस की एक एक पट्टी काट कर वो लगा दी है। तो उससे देखिए एकदम से ही बहुत ही प्यारा सा इसका लुक आ गया है। और बाउंड्री बनाने के लिए यहाँ पर मैं बॉल चेन का यूज़ कर रही हूँ। तो बॉल चेन इसमें लगा देंगे और ये हो गया हमारा व्हील एकदम रेडी। इसको सूखने के लिए रख देते हैं। अब हम बनाएंगे छोटी-छोटी बाल्टियाँ। बाल्टियों के लिए यहाँ पर मैंने ये पेपर कप्स लिए हैं, आप चाहें तो प्लास्टिक के भी ले सकते हैं और इसको चाहे तो आप कवर कर सकते हैं किसी पेपर से या फिर आप कलर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक बाल्टी पर आपको कवर करके दिखा रही हूँ, बाकी दो बाल्टियों पर मैंने कलर ही किया है। ऊपर के हिस्से को अच्छे से इसको कवर करने के लिए ऐसे कटिंग कर लेते हैं और अंदर फेविकॉल या टेप से आप इसको चिपका सकते हैं और ऐसे ही पीछे वाले हिस्से को भी चिपका देंगे। तो ये हमारी एक बाल्टी जैसी शेप आ जाएगी। अब इसका जो हैंडल है उस हैंडल बनाने के लिए आप फ्लावर मेकिंग वाला वायर यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास ये वाला वायर पड़ा था तो मैं यही वाला लगा रही हूँ, ये उससे थोड़ा सा मजबूत है, लेकिन इसमें फ्लावर मेकिंग वाला भी अच्छे से चल जाएगा, आराम से इसके अंदर होल हो जाएगा। इस तरीके से इसको आपको अंदर टक कर देना है और ऊपर हैंडल को थोड़ा और सुंदर बनाने के लिए आप चाहें तो इसमें मोती पिरो सकते हैं। मैं तो यहाँ ही यहाँ पर भी अपने वही सस्ते वाले थर्माकोल की जो गोलियां होती हैं उन्हीं को ही पिरो रही हूँ और दूसरी तरफ होल करके इसको हम हैंडल को उसके अंदर डाल देंगे और वहाँ पर भी इसको थोड़ा सा मोड़ देंगे तो ये आपकी बाल्टी तैयार हो जाएगी। अब आप इस पर चाहें तो जो पेपर टेप्स आती हैं अलग-अलग कलर्ड वो भी लगा सकते हैं, पर मैंने क्योंकि हर चीज़ पर यहाँ पर लेस का यूज़ किया है तो इसके ऊपर भी मैं यहाँ पर लेस लगा रही हूँ। ऊपर और नीचे दोनों तरफ हम इस तरीके से लेस लगा देंगे तो ये हो गई हमारी बाल्टी रेडी। और इस तरीके से ही मैंने अपनी दू-, दूसरी दोनों बाल्टियाँ जो हैं वो कलर करके तैयार कर ली हैं। अब चलते हैं लगाने के लिए हम अपनी झांकी।
यहाँ पर मैं नीचे एक मिट्टी जैसा लुक देने के लिए यूज़ कर रही हूँ लकड़ी के बुरादे का। इसको भी मैं चिपका नहीं रही हूँ क्योंकि अभी मुझे इसे उठा कर रखना है। फ्रंट वाला जो हमारा पैसेज एरिया है वहाँ पर मैं फेविकोल लगाकर इस बुरादे को चिपका रही हूँ। आप चाहें तो इसको अंदर भी पूरे में चिपका सकते हैं। अब अंदर जो हमने कंटेनर्स बनाए हैं उनको अपनी मनमर्जी के हिसाब से रख दीजिए। आपके पास जो भी गौ माता है उनको रख दीजिए। और यहाँ पर पेंसिल्स पर मैंने एक एक तार बांध दिया है, उस पर मैंने एक तरफ बाल्टी और एक तरफ छोटी सी एक लालटेन लगा दी है। व्हील को हम आगे इस तरीके से रखेंगे और सबसे आगे मैंने छोटा सा एक ग्रीन कलर का मैट बिछाया है। ये मेरे पास एक बहुत पुराना मेरा बनाया हुआ टोकरी है, तो इसके अंदर मैं पानी डालकर रखूँगी चिड़ियों के लिए और इस पर हम इस तरीके से अपनी एक या दो चिड़िया अटैच कर देंगे। ये एक ग्वाला बना रखा है और इसके हाथ में हम अपनी बाल्टी पकड़ा देंगे। इस तरीके के बहुत सारे गुड्डे गुड़िया मैंने तैयार करके रखे हुए हैं ताकि झांकियों में वो लगा सकें और सुंदर लगे। तो एक चीज़ और कि जब भी आप कोई झांकी लगाएं, झांकी में लाइट का बहुत बड़ा इफ़ेक्ट होता है क्योंकि बिना लाइट के वो अंदर से भी बुझी बुझी सी लगती है, तो लाइट आप ज़रूर लगाएं। दिवाली की स्ट्रिंग लाइट्स इसमें बहुत सस्ती और अच्छी लगती हैं। कंटेनर्स में आप थोड़ी सी ताज़ी घास और पानी डाल दीजिए और अब चलते हैं, देखते हैं अपनी झांकी। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले देख लेते हैं रिज़ल्ट इस बार के viewer of the week contest का। आप सब लोगों ने बहुत सपोर्ट किया, उसके लिए आपका बहुत सारा thank you. Poonam Ruhela ji, Rajni Balaji, Rahul Sharma ji, Sapna Gupta ji. Sapna Gupta ji को हमारी छप्पन भोग सीरीज़ बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है। आपने अगर अभी तक नहीं देखी है तो ज़रूर ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। वो एक ऐसी सीरीज़ है कि उसमें आपको छप्पन के छप्पन फलाहारी भोग देखने को मिलेंगे कि कैसे बनाने हैं। उसके अलावा भवेंद्र सोनवाल जी हैं जो शायद इस बार ही हमसे जुड़े हैं पर उनको हमारी वीडियोस काफ़ी अच्छी लगी। और एक ओमपाल भाटी जी हैं, उन्होंने बहुत सारी वीडियोस हमारी देख ली हैं और काफ़ी अच्छे अच्छे कमेंट्स किए हैं। इस बार के viewer of the week contest में मैं बहुत ही कंफ्यूज हुई, तो मैंने इस बार दो विनर्स निकाले हैं। तो चलिए चलते हैं कि इस बार के विनर वो कौन-कौन हैं। एक हैं उमर सिंह सिकरवार जी, जिन्होंने मुझे फेसबुक, इंस्टा और यूट्यूब हर जगह बहुत सपोर्ट किया है। तो इस बार की पहली viewer of the week award जाता है उमा सिंह सिकरवार जी को और दूसरा अवार्ड जाता है ओमपाल भाटी जी को। तो इन दोनों के लिए ज़ोरदार तालियां। चलते हैं अब अपनी झांकी की तरफ।
तो दोस्तों ये ग्वाला जो है वो दूध दोहने के लिए एकदम तैयार खड़ा है बाल्टी लेकर। छोटी-छोटी हमारी गैया जो है वो घास चर रही हैं। छोटी सी एक लालटेन उन्हें रोशनी दिखा रही है। अंदर मैंने एक स्ट्रिंग लाइट्स भी एक पेंसिल पर जो है टेप से अटैच कर दी है ताकि अंदर का भी पूरा सीन एकदम क्लियर दिखाई दे बाहर से। और ऊपर से देखिए कितनी सुंदर लग रही है इसकी छत, बाहर व्हील रखा हुआ बहुत ही सुंदर लग रहा है। आपको कैसी लगी ये झांकी? मेरे घर में तो सबको ऐसा लगा कि साक्षात नंद गांव की गौशाला जो है हमारे घर में आ गई है। तो दोस्तों अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और ऐसी ही वीडियोस बहुत सारी जन्माष्टमी सीरीज़ की मैं पहले पोस्ट कर चुकी हूँ, वो भी ज़रूर देख लीजिए। और आगे आने वाले टाइम में भी आपको ऐसे ही नए नए आइडियाज़ मिलते रहेंगे। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में एक नए आइडिया के साथ, तब तक के लिए बाय।